सो गाइस, shiba inu का शिबेरियम लॉन्च पे है और इसके बाद कई सारे एक्सपेक्टेशन हमारे लग गए और बहुत बार हमारे दिमाग में ये चीज़ आ रही है कि भाई इसका प्राइस क्या होगा, कितनी बर्निंग होगी, कितनी मैसिव लेवल पे बर्निंग होगी जिसके बाद एक नया प्राइस आएगा। हमारा जो टारगेट है एक रुपये वो कभी पहुंच पाएगा क्या, दो रुपये या फिर मिनिमम लेते हैं कभी एक पैसा भी जाएगा क्या, नेक्स्ट बुल रन में इसका क्या प्राइस होगा। ये सारे क्वेश्चंस आपके इस वीडियो में दे दूंगा और आपको समझने में ईजी होगी, नेक्स्ट टाइम आपको ये पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो शुरुआत से एंड तक वीडियो जरूर देखना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, क्योंकि क्रिप्टो से रिलेटेड सारे बेस्ट वीडियोस मैं आपको टाइम टू टाइम देते रहता हूँ। स्टार्ट करते हैं वीडियो। हेलो दोस्तों, मैं आपका शिवम सिंह स्वागत करता हूँ हमारे चैनल जहाँ पर आज हम लोग बात करने वाले हैं कि शिबेरियम के लॉन्च के बाद shiba inu का क्या प्राइस हो सकता है, क्या सिचुएशन होगी एक्चुअली में, क्योंकि अभी जो लॉसेस चल रहे हैं, अभी अगर करंट की बात करें तो काफ़ी सारे लोग जो है अभी रिसेंट टाइम पे प्रॉफिट में चल रहे हैं। जो लोग इस समय लॉस में चल रहे हैं, बेशक सी बात है उन लोगों ने उस समय परचेस किया जब उसका फोमो क्रिएट हो गया था, या फिर शायद वो बहुत ज़्यादा बुल रैली दिखा रहा था, वो देख देख के लोगों ने परचेस किया और बाद में लॉस हुआ। और उसके बाद उनको भी बहुत सारा लॉस हुआ जिन्होंने नीचे में उसको परचेस नहीं किया प्राइस को करेक्ट करने के लिए, जब ले ही लिया है तो। अब यहाँ पर ऐसी सिचुएशन आ गई है कि ऑलमोस्ट 20 टू 30% लोग जो है इस समय बोला जा रहा है कि लॉस में। लेकिन अब ये वो लोग कौन है जो प्रॉफिट में, ये वो लोग हैं जिन्होंने अप जाने के बाद नहीं लिया और अब बेरिश मार्केट में अच्छा इनको जो है एक्युमुलेट किया है, जैसे कि वेल्स हो गए और नॉर्मल जो है रिटेलर्स भी काफ़ी सारे जिन्होंने बेरिश मार्केट का अच्छा फायदा उठाया, जिनके पास फंडिंग की कमी नहीं थी, जिन्होंने बुल रन में जो है सिर्फ हजार रुपए लगाए होंगे तो अभी जो है इन लोगों ने एक लाख रुपए लगा दिए। मैंने आपको अपना पोर्टफोलियो बुल रन के टाइम दिखाया था कि मेरे पास अराउंड टू करोड़ shiba inu है, और फिर मैंने आपको एक वीडियो बनाया जो कि आप जाके देख सकते हैं, वहां पर मैंने बताया है कि मेरे पास टोटल 25 करोड़ shiba inu है, तो उसमें भी मैं जो है अभी बुलिश में चल रहा हूं, जो कि मैंने अपने लाइफ पोर्टफोलियो में ले जाके आपको दिखाया था कि एक्चुअली में मैं खुद भी होल्ड कर रहा हूं। अब इन सारी चीज़ों के बाद शिबेरियम आता है। अब शिबेरियम का जो है एक होप भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है कि भाई प्राइस क्या होगा, तो इसको समझते हैं। सबसे पहले मैंने आपको एक वीडियो में, लास्ट वीडियो में प्रीवियस में मैंने आपको बताया था कि सभी कुछ जो है डिपेंड करता है सप्लाई और डिमांड पे। बेशक हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर बर्निंग को लेकर कि shiba inu ने ये स्टेटमेंट दिया था अनऑफिशियली ऑफिशियली कि हम लोग जो है शिबेरियम जो है ऑलमोस्ट 5 ट्रिलियन कॉइन जो है विद इन अ मंथ बर्न कर देगा, और ये एक बड़ा नंबर है बट shiba inu की टोटल सप्लाई के हिसाब से कम है। और ये भी हम समझते हैं कि ये जो है समय के साथ ये नंबर जो है बढ़ता जाएगा, 5 टू 10 होगा। वो कैसे? क्योंकि जितने भी डैप्स होंगे, जितने भी, अ, यूटिलिटी shiba inu की बढ़ती जाएगी, फीस, गैस फीस, जितना भी ट्रांजैक्शन होगा, ऐसा बोला जा रहा है कि shiba inu बर्न होगा। इफ ये सब चीज़ें होती हैं तो बेशक है नेक्स्ट बुल रन में ज़्यादा ट्रांजैक्शंस होंगे, ज़्यादा डैप्स बनेंगे, ज़्यादा उस ब्लॉकचेन को यूज़ करेंगे और उसके बाद जो है बर्निंग पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी। बट प्राइस क्या हो सकता है? प्राइस अगर बात करें, सब लोग बोल रहे हैं एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये भी पॉसिबिलिटी है। ये जो कॉइन है ये लॉन्ग टर्म कॉइन है। अगर आप डॉज कॉइन की हिस्ट्री देखो तो आपको पता होगा कि ऑलमोस्ट पाँच सात साल तक जो है वो कॉइन बिल्कुल एक जगह पड़ा रहा, एक दो पैसे में, और अचानक से एक ट्वीट के बाद जो है पंप कर जाता है। यहाँ पर अच्छी बात यह है कि इनके जो डेवलपर्स हैं वो काम कर रहे हैं, इसको बढ़ा रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं कुछ नया, और यहाँ पे शिबेरियम ला देते हैं। इसके बाद अभी रिसेंट में लास्ट बुल रन में हमने देखा था कि लिस्टिंग को लेकर पंप हो जाता था, लेकिन इस बार ऑलरेडी सारे बड़े Exchanges में लिस्ट हो गया। रॉबिन हुड की लिस्टिंग हम लोग काफ़ी दिन से वेट कर रहे थे, वो भी हो गई। अब शिबेरियम की होप है, अब शिबेरियम के वजह से ये जो है प्राइस नहीं जाएगा, आपको ये चीज़ समझनी होगी। शिबेरियम के बाद वो परफॉर्मेंस कैसा देता है, एक्चुअली में वो ब्लॉकचेन बढ़िया वर्क कर रही है क्या, उसमें डॉप डैप्स जो एप्लीकेशन आ रहे हैं वो प्रॉपर फंक्शन कर रहे हैं क्या, उसमें जो ट्रांजैक्शन फीस जो बोली थी वो मैसिव लेवल पे बर्निंग हो रही है क्या, ये सब चीज़ें प्राइस डिसाइड करेंगे। इफ़ हम लोग होप करते हैं कि shiba inu अपनी टोटल जो है 50% सप्लाई जो बची है उसमें से भी 50 बर्न कर देता है, तो भी वो प्राइस नहीं जाएगा, क्योंकि यहां पर बात आती है डिमांड की। मान के चलो मेरे पास कोई रेयर चीज़ है और वो रेयर चीज़ जो पहले 5 थी, काफ़ी डिमांड थी, 2 बिक गई, अब 3 बची और ज़्यादा रेयरिटी आ गई, बट जो खरीदने वाले थे अब वो मेरे पास से जा चुके हैं, अब वो चीज़ मेरे घर पे पड़ी है, तो अब मैं उसको तोड़ दूं, फोड़ दूं, उसकी रेयरिटी को और कम करके सिर्फ एक बचा दूं, बट वो नहीं जाएगी क्योंकि डिमांड है ही नहीं मार्केट में उसकी। अब वो कितना भी रेयर हो तो वो वैसी वाली बात हो गई, जब तक यूज़र, रिटेलर्स या इंस्टीट्यूशंस जो है परचेस नहीं करेंगे shiba inu को, तब तक ये प्राइस नहीं बढ़ेगा। तो सभी कुछ जो आपको डिपेंड करना है वो होना है डिमांड पे, और डिमांड बेशक बढ़ेगी नेक्स्ट बुल रन में, लेकिन वो सब बढ़ेगा शिबेरियम के बाद। इफ शिबेरियम का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया होता है और पहले जैसी डिमांड आती है, तो लास्ट टाइम अगर आप देखो तो एक पैसा छूते छूते shiba inu पीछे चला गया था। तो ये चीज़ ईजिली जो है 5 टू 6 पैसे की पॉसिबिलिटी रखती है कि चला जाए, बट क्योंकि क्रिप्टो है तो 1 रुपये 2 रुपये कहीं भी जा सकता है। तो नेक्स्ट बुल रन में हमको देखना होगा। अब आप चीज़ों को, कॉन्सेप्ट को आप समझ गए हो कैसे shiba inu आगे एक नेक्स्ट प्राइस लेगा। तो होप आपको इस वीडियो ने जरा सी हेल्प किया किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, अगर आप चैनल पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कर देना। आप कमेंट में पहले मुझे बताओ कि आपके पास shiba inu coin टोटल कितने हैं। And thanks for watching this video and keep smiling. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।